दोस्तो सुतली बॉम उन बॉम्स में से एक है जो फूटने के बाद सबसे ज़्यादा तेज आवाज करता है लगबा कई सारे लोगों ने ऐसे फोड़ा भी होगा तो चलिए जानते हैं आकरेन फैक्टरी में कैसे बनाय जाता है सबसे पहले इन कार्ड़ बॉक्सेस में बारूत को भारा जाता है फिर इन बॉक्सेस में धागा जिसे हम सुतली कहते हैं उसे बानते हैं जब अंदर की बारूत जलकर भान निकलने की कोशिश करती है तब यही सुतली अंदर प्रेशर क्रियेट करती है और उसे काफी जोर का धमाका होता है सुतली बानने के बाद उने कोश समय के लिए सुखाने के लिए रखा जाता है अब इस पर हरा कलर डाला जाता है और इन्हें अच्छे से मिक्स किया जाता है ये कलर कुछी घंटों में सूख जाता है अब इन bombs को बापस अंदर लाये जाता है और एक सुई की मदद से hole गिराये जाते है अब इस hole में धागे या fuse को अंदर डाला जाता है जो जलकर bomb को फोड़ने में मदद करता है उसके बाद label लगाये जाता है जो fuse को पकड़े रखता है अब उसे boxes में pack किया जाता है और बेचने के लिए बेच दिया जाता है